नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, हरियाणा चुनाव हुआ और akhilesh yadav ने बयान दिया था कि त्याग की भावना रखनी चाहिए, बात जीत की है, बात सीट की नहीं है। लेकिन क्या महाराष्ट्र में भी ऐसा होगा? क्या महाराष्ट्र में akhilesh yadav चुनाव लड़ेंगे या फिर नहीं लड़ेंगे? इसकी चर्चाएं शुरू हो गई हैं। तो अंदर की खबरें आनी शुरू हो चुकी हैं दोस्तों, और खबर ये है कि akhilesh yadav महाराष्ट्र चुनाव पर बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा गंभीरता दिखा रहे हैं। जिस तरह से हरियाणा चुनाव में तस्वीर देखने को मिली थी, वो तस्वीर नहीं देखने को मिलेगी। और दोस्तों, खुद akhilesh yadav महाराष्ट्र में जाने वाले हैं। जी हाँ, तारीख भी सामने आ गई है, कहां-कहां पर रैलियां करेंगे, कहां पर जो कार्यक्रम रखे गए हैं उसमें शामिल होंगे, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं। तो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियां सियासी पारे को चढ़ा रही हैं और इसी कड़ी में akhilesh yadav भी जुट गए हैं, samajwadi party भी जुट गई है। 18 और 19 तारीख दोस्तों निकलकर सामने आई है कि 18 अक्टूबर और 19 अक्टूबर को जो है akhilesh yadav महाराष्ट्र में रहेंगे, पूरा दमखम दिखाने जा रहे हैं, अपनी ताकत दिखाने जा रहे हैं। पिछले कई दिनों से दोस्तों हमने देखा था कि akhilesh yadav महाराष्ट्र की राजनीति में बहुत ज्यादा गंभीरता से उसको ले रहे हैं और कई नेता हैं जिनको वहां पर प्रभारी भी बनाया गया है, उनको वहां पर लगाया भी गया है। माता प्रसाद पांडे की बात करें या फिर तमाम जो लोग हैं samajwadi party के नेता हैं, उनको लगा दिया है akhilesh yadav ने। तो दोस्तों, रणनीति बनाई जा रही है, माहौल बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है और akhilesh yadav 18 और 19 अक्टूबर को महाराष्ट्र का दौरा करने वाले हैं। मुस्लिम बहुल इलाकों पर, खासकर मुस्लिम जहां पर ज्यादा है, मुस्लिम आबादी ज्यादा है महाराष्ट्र में, वहां पर फोकस कर रहे हैं akhilesh yadav samajwadi party. मालेगांव में एक सार्वजनिक कार्यक्रम रखा गया है दोस्तों, वहां पर शिरकत करेंगे और इसके साथ ही साथ 19 अक्टूबर को धुले में राजनीतिक आयोजन का हिस्सा बनेंगे akhilesh yadav, ऐसी खबर निकल कर आई है दोस्तों। और महाराष्ट्र इकाई जो कि जो samajwadi party की महाराष्ट्र इकाई है वो तैयारियों में जुट गई है, तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। samajwadi party के महाराष्ट्र में दो विधायक हैं दोस्तों, शिवाजी नगर में अबू आजमी और भिवंडी पूर्व से रईस शेख ने सपा से के टिकट पर चुनाव जीता था। तो दो विधायक ऑलरेडी हैं महाराष्ट्र में samajwadi party के और uttar pradesh से बाहर चुनाव लड़ना भी चाह रहे हैं akhilesh yadav, क्योंकि samajwadi party को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाना है और मत प्रतिशत, वोट प्रतिशत ज्यादा से ज्यादा लाना है। बड़ी चुनौती जरूर है, लेकिन महाराष्ट्र में भी अब akhilesh yadav कूच करते हुए दिखाई दे रहे हैं। akhilesh yadav की नजर अब दूसरे राज्यों पर बढ़ती जा रही है और पार्टी के विस्तार में वो लगातार लगे हुए हैं। 18 सीटों पर चुनाव लड़ने पर विचार किया जा रहा है। जो अंदर की खबर निकल कर आ रही है कि महाराष्ट्र की 18 सीटें हैं दोस्तों, वो उसमें उस पर चुनाव लड़ सकते हैं akhilesh yadav. और कई ऐसे बड़े नेता हैं जिनकी ड्यूटी लगा दी गई है और जिससे समा-, samajwadi party को महाराष्ट्र की राजनीति में आने वाले समय में चुनाव में फायदा हो।
दोस्तों आ, कहा यह जा रहा था कि अगर akhilesh yadav को हरियाणा चुनाव में congress पार्टी साथ ले लेती तो आज तस्वीर शायद बदली बदली दिखाई देती। बहुत बड़ा वोट बैंक है हरियाणा में आ, samajwadi party का, यादव समाज बहुत ज्यादा वहां पर रह, रहते हैं, लेकिन congress पार्टी की ये भूल हुई, ऐसे राजनीतिक विश्लेषक बात कर रहे थे। लेकिन अब महाराष्ट्र की राजनीति में यहाँ पर akhilesh yadav कोई भी त्याग करने को तैयार नहीं है और यहाँ पर congress एनसीपी जो कि शरद पवार गुट है और शिवसेना यूबीटी के बीच गठबंधन है और तमाम जितने भी गठबंधन के नेता हैं, बड़े नेता हैं, उनसे akhilesh yadav के संबंध बहुत अच्छे हैं, ऐसा बताया जाता है। और ये भी कहा जा रहा है कि जब संबंध अच्छे हैं तो किसी को कोई दिक्कत नहीं हो सकती है उनको साथ में लेने की, samajwadi party को साथ में लेने की। और इसी गठबंधन के तहत samajwadi party भी चुनावी अखाड़े में ताल ठोकने की कोशिश कर रही है। सपा नेता हैं अबू आजमी जो कि महाराष्ट्र की राजनीति से आते हैं, गठबंधन में सपा को लड़वाना चाहते हैं, लगातार उनके बयानों से लग रहा है। हालांकि अभी गठबंधन में शामिल पार्टियां सपा को लेकर कुछ भी नहीं कह रही है, लेकिन एक बार फिर से यही कहा जा रहा है कि गठबंधन हो सकता है, उनको गठबंधन में लिया जा सकता है samajwadi party को, क्योंकि akhilesh yadav के व्यक्तिगत तौर पर तमाम नेताओं से संबंध काफी अच्छे हैं। तो देखना होगा दोस्तों कि किस तरह से आगे बढ़ती है samajwadi party. 2024 के लोकसभा चुनाव में 37 सांसद जीते हैं और देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। अबू आजमी भी कह चुके हैं कि पिछली, पिछले विधानसभा चुनाव के मुकाबले पार्टी इस बार ज्यादा सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। पिछले पे कम उतारी थी लेकिन इस बार ज्यादा उतारेगी। और इसको लेकर akhilesh yadav को एक लिस्ट भी भेजी जा चुकी है कि आखिर कौन-कौन चुनाव लड़ सकता है, किस तरह से तैयारियां हो रही हैं। सांसदों के मामले में सपा देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है दोस्तों, और अबू आजमी का कहना है कि akhilesh yadav की कोशिश है कि सपा को राष्ट्रीय पार्टी बनाया जाए। तो जब तक यहाँ पर चुनाव नहीं लड़ेंगे, वोट प्रतिशत ज्यादा नहीं आएगा, तब तक राष्ट्रीय पार्टी का तमगा samajwadi party को नहीं मिल सकता और इसी कोशिशों में akhilesh yadav लगे हुए हैं दोस्तों। बहुत शुक्रिया।